Hello my dear friends, कैसे हैं आप सब। Welcome to another video. कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि मेष राशि वालों के लिए 2022 कैसा रहने वाला है, ओवरऑल हेल्थ को लेके, करियर वाइज, फैमिली रिलेशनशिप्स, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई थी। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी वृषभ राशि के लिए 2022 कैसा रहने वाला है, career wise, health wise, family relationship, etcetera etcetera. ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं बताती हूँ वृषभ राशि वालों का करियर कैसा रहेगा 2022 में। तो वृषभ राशि के लिए अगर करियर के दृष्टिकोण से देखा जाए तो बहुत अच्छा रहने वाला है 2022, क्योंकि इस साल के पूर्वार्ध में शनि आपकी राशि के नवम भाव में रहने वाले हैं, तो जिसकी वजह से आपको शनिदेव की बहुत कृपा प्राप्त होगी इन शॉर्ट, और आपका करियर, आपका करियर बहुत ग्रो करेगा, आपका करियर में भाग्य साथ देगा 2022 में वृषभ राशि वालों के लिए। ठीक है, बहुत अच्छा साल रहने वाला है करियर वाइज। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि बृहस्पति साल के अधिकांश समय अपने 10वें भाव में रहेंगे, जिसके फलस्वरूप आप अपने कार्यस्थल में बहुत लाभ कमा सकते हैं। इसके अला-, अलावा अगर आप बिजनेस में हैं तो उसमें भी आपको बहुत सारा प्रॉफिट होगा। पहले भाग में, साल के पहले भाग में आपके चतुर्थ भाव पर गुरु की दृष्टि होने की वजह से थोड़ा आपको हो सकता है कि आपकी ट्रांसफ़र भी हो जाए। जो लोग जॉब में है तो उनके ट्रांसफ़र के भी योग बन रहे हैं बहुत ज़्यादा प्रबल। उसके अलावा आपकी मेहनत रंग लाएगी। इस दौरान करियर में आपको कोई बड़ी उपलब्धि भी हासिल हो सकती है वृषभ राशि वालों को। और बिज़नेस की अगर हम बिज़नेस के दृष्टिकोण से देखें तो ये साल बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है, क्योंकि शनि देव की कृपा आपके कार्य पे, आपके व्यापार में आपके लिए बहुत मददगार साबित होने वाली है। ठीक है, तो करियर वाइज ये साल आपके लिए बहुत अच्छा है। वैसे भी वृषभ राशि के स्वामी होते हैं शुक्र ग्रह, और 2022 अगर हम न्यूमरोलॉजिकली भी देखें तो 2022 का टोटल है 6, तो 6 अंक के स्वामी भी शुक्र ग्रह होते हैं। तो इस वजह से 2022 आपके लिए वृषभ राशि वालों के लिए बहुत फेवरेबल रहने वाला है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। जो लोग परीक्षा की या किसी प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं, स्टूडेंट्स के लिए मैं बताती हूँ, आप इस साल आपको बहुत सारे मौके मिलेंगे, बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। हो सकता है बीच में थोड़ा टाइम ऐसा आएगा कि आप थोड़ा सा भटकोगे, आपको लगेगा कि यार मेरे से नहीं हो रहा, मैं नहीं क्लियर कर पाऊँगा या कर पाऊँगी, बट आपको भटकना नहीं है, अपनी पढ़ाई पे फोकस करना है। और मार्च के बाद आपके लिए बहुत अच्छा टाइम रहेगा। हो सकता है कि आपको किसी, अ, विदेशी कंपनी में भी आपको कहीं ज्वाइनिंग मिल जाए या आपको एडमिशन मिल जाए किसी विदेशी कंपनी में, उसके भी योग नज़र आ रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, और जो लोग उच्च शिक्षा लेने के लिए सोच रहे हैं तो ये इस साल आपका ये सपना ज़रूर पूरा होगा। अगर आप हायर स्टडीज़ के लिए सोच रहे हो, आप पोस्ट ग्रेजुएशन या आप डॉक्टरेट डिग्री के लिए सोच रहे हो, तो ये साल आपके लिए बहुत फेवरेबल रहने वाला है। ओके, नाउ अब मैं आपको बताती हूँ कि फाइनेंशियली वृषभ राशि वालों के लिए 2022 कैसा रहेगा, आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी आपकी। अगर आर्थिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो स्टार्टिंग में थोड़ी सी आपको चैलेंजेस मिल सकते हैं, बट इतना ज़्यादा कोई बहुत ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। जो बिजनेसमैन हैं उनको थोड़ा सा मैं ये कहूँगी कि स्टार्टिंग में यानी जनवरी फरवरी मार्च तक थोड़ा इन्वेस्ट करने से बचें, ज़्यादा कहीं ज़्यादा पैसे कहीं इन्वेस्ट ना करें। नया बिजनेस शुरू करना अप्रैल तक ठीक नहीं रहेगा, लेकिन अप्रैल के मध्य में क्या होगा, आपकी इस आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, उस टाइम पे आप पैसे इन्वेस्ट कर सकते हो। बृहस्पति के शुभ प्रभाव से आपको कुछ राहत मिलेगी अप्रैल के एंड में, ठीक है। तो इसीलिए जनवरी फरवरी मार्च में थोड़ा आप ध्यान रखें, कहीं ज़्यादा पैसे इन्वेस्ट नहीं करें। आपको अचानक से कोई आपके नए सोर्सेज बन जाएंगे पैसे आने के, अप्रैल से बहुत अच्छा आएगा टाइम, ठीक है। और ये भी दिख रहा है कि धार्मिक कार्यों पर भी आपका पैसा खर्च होता हुआ नज़र आ रहा है, लेकिन अप्रैल के बाद आप उन्नति की ओर दिखते जाते हुए नज़र आ रहे हो। आपको आपके बहुत सारे रास्ते खुलेंगे आपको आगे बढ़ने के लिए फाइनेंशियली, जो जिससे आपको हेल्प मिलेगी अपने बिजनेस को ग्रो करने के लिए, या फिर आपकी सुख समृद्धि आएगी घर में, ठीक है। तो अप्रैल के बाद से बहुत अच्छा फाइनेंशियल टाइम आएगा वृषभ राशि वालों का। अब बात करते हैं पारिवारिक दृष्टिकोण से, अगर बात करें फैमिली रिलेशनशिप्स के मामले में कैसा रहेगा। थोड़ा सा संभलने की ज़रूरत है, ज़्यादा अनुकूल नहीं दिख रहा है पारिवारिक दृष्टिकोण से, क्योंकि साल की शुरुआत में थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग्स हो सकती हैं घर में, तनाव हो सकता है मार्च तक। अप्रैल के महीने में क्योंकि गुरु के गोचर और पंचम भाव में गुरु की दृष्टि से जो न्यूली मैरिड हैं उनको बहुत, उनके लिए बहुत अच्छा होगा। हो सकता है कि जो काफ़ी टाइम से बेबी प्लान कर रहे हैं नहीं हो रहा, तो मार्च के बाद आप बेबी प्लान करेंगे तो बहुत अच्छे योग बन रहे हैं, ठीक है। उसके अलावा आपको बच्चों की तरक्की के भी बहुत अच्छे समाचार सुनने को मिलेंगे। अगर आपके बच्चे स्टूडेंट हैं या कुछ भी है तो आप देखोगे कि वो पढ़ाई की तरफ उनका फोकस बढ़ रहा है, तो स्टूडेंट्स के लिए अच्छा रहेगा। उसके अलावा आप कुल मिलाकर अगर मैं बताऊं तो पारिवारिक जीवन मार्च तक थोड़ा सा तनाव हो सकता है, उसके बाद मार्च के बाद अच्छा रहने वाला है। जो न्यूली मैरिड हैं वो अगर बेबी प्लान कर रहे हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। अप्रैल से आप आप अप्रैल से ट्राई कर सकते हैं, या जो जिनकी शादी को कुछ टाइम हो गया है बट वो कंसीव नहीं कर पा रही हैं लेडीज़, तो वो भी अप्रैल से आप ट्राई कर सकती हैं, ज़रूर आपका काम हो जाएगा। हेल्थ वाइज अगर देखा जाए तो स्टार्टिंग में बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती, क्योंकि इस दौरान आपके छाया ग्रह राहु केतु की आपकी राशि के प्रथम यानी लग्न और सप्तम में उपस्थिति आपको सेहत संबंधी कई प्रकार की परेशानी दे सकती है। तो इसीलिए स्टार्टिंग में थोड़ा सेहत पे ध्यान रखें। लंबे समय से किसी बीमारी से अगर ग्रस्त हैं तो डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें, ठीक है। लेकिन राहु और केतु अप्रैल के शुरुआत में जैसे ही आपकी राशि से अपने को परिवर्तित करेंगे, उसके बाद से आपकी सेहत सुधरने लगेगी, बहुत अच्छा रहेगा सेहत के लिए, ठीक है। आप डेली बेसिस पे नियम बना लें अपनी हेल्थ को ठीक रखने के लिए, क्या चीज़ें करनी है क्या नहीं करनी, ठीक है। अगर पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो बाहर का नहीं खाना, ऑयली नहीं खाना, तो ये चीज़ें आप, आप नियम बना लें। इसके अलावा आपका अपना वेट भी आपको स्थिर रखना होगा, एवरेज वेट ही रखना होगा, ज़्यादा बढ़ने नहीं देना, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी होगी। अप्रैल से, अप्रैल के बाद से आपकी हेल्थ में भी सुधार आएगा, जो लोग लंबे टाइम से बीमार चल रहे हैं वृषभ राशि वाले। अब मैं आपको बताती हूँ कि उपाय क्या करने हैं आपने। अगर आपकी राशि वृषभ है, आपके राशि के स्वामी होते हैं शुक्र ग्रह, तो शुक्र ग्रह को खुश करेंगे तो लाइफ में ग्रो करेंगे, आगे बढ़ेंगे, प्रॉब्लम्स दूर होंगी। शुक्र ग्रह सारी प्रॉब्लम दूर करेंगे, सुख समृद्धि भी देंगे। कैसे करेंगे? अभी से स्टार्ट कर दो आप, 2022 आने का वेट नहीं करना, अभी से स्टार्ट कर दोगे उपाय तो 2022 के आते आते पॉजिटिव हो जाएंगी काफ़ी एनर्जीज आपकी और पॉजिटिविटी अट्रैक्ट होगी नए साल में। तो आपने क्या करना है, हर फ्राइडे को आपने चीनी, सफ़ेद मिठाई या फिर बताशे, ये चीज़ें बांटनी है, मतलब वाइट चीज़ें बांटनी है आपने हर फ्राइडे को। जितनी ज़्यादा वाइट चीज़ें बांटोगे उतने ज़्यादा आपके शुक्र ग्रह प्रसन्न होंगे, जो भी नेगेटिविटी चल रही है लाइफ में सब दूर हो जाएगी और 2022 बहुत अच्छा आएगा वृषभ राशि वालों के लिए, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी मिथुन राशि के लिए 2022 कैसा रहने वाला है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।